Hey guys, welcome to my YouTube channel, this is Gaurav Pandey और स्वागत है आपका एक और बिल्कुल नई वीडियो में। आज की वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर बात करेंगे, BSc और BSc honours के बीच का हम डिफरेंस जानेंगे। तो अगर आप ग्रेजुएशन करने वाले हैं, ट्वेल्थ क्लास में हैं और क्या करें आगे को समझ नहीं आ रहा है कि BSc करें या BSc honours करें, क्योंकि बहुत माइनर से डिफरेंस है, लेकिन आगे जाकर ये बहुत बड़े डिफरेंस बन जाते हैं आपके करियर में। तो जब आप करियर में आगे बढ़ेंगे तो आपका BSc और BSc honours का डिफरेंस आपको अभी से क्लियर होना चाहिए, ताकि आप आगे क्या करने वाले हैं वो आपको एकदम से क्लियर रहे। तो ये डिफरेंस मैं आपको बताऊंगा, बहुत ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी। तो BSc और BSc honours, सबसे पहले तो BSc आपका bachelors in science and BSc honours, इनके बीच में एक छोटा सा कंपैरिजन हम करेंगे। बेसिक सा डिफरेंस क्या है। BSc जैसा नाम से आप समझ रहे होगे, बैचलर्स इन साइंस है, ठीक है। ये आपका एक मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच होगा, यानी एक से ज्यादा सब्जेक्ट। आपने सुना होगा BSc पीसीएम करते हैं, BSc जेडबीसी करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप अलग अलग BSc करते हो और फिर इसमें और भी बहुत सारे आपके कॉम्बिनेशंस बन जाते हैं। बट ये आपके दो मेजर जो है स्ट्रीम्स है BSc की। इसी तरह से आप आर्ट्स, कॉमर्स वगैरह जो भी है वहां पर भी ले सकते हो इन चीज़ों को। तो BSc पीसीएम और जेडबीसी मैंने बोला जैसे कि, तो अगर मैं पीसीएम में जाता हूँ तो मेरे पास तीन सब्जेक्ट्स हैं, फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स। Got it? इतना आपको BSc के बारे में मोस्टली चीज़ों को लोगों को पता रहता ही है। दिक्कत आती है ऑनर्स में कि कौन सा करना है इसमें से, ठीक है। उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको, दोनों में से आपको किसकी तरफ जाना है, ऑनर्स करना है या फिर BSc करना है प्लेन। तो प्लेन BSc में आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, ये तीन सब्जेक्ट ही हो गए। जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री, तीन सब्जेक्ट्स यहाँ पर हो गए। So this is a multi disciplinary approach, ठीक है। लेकिन BSc honours में क्या होगा, आप एक सब्जेक्ट से करोगे फिजिक्स, और यही पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज आ जाती है कि आपको दोनों में से क्या लेना है। कई बार हमें कंफ्यूजन होता है कि यार तीनों में से मुझे कौन सा सब्जेक्ट सबसे अच्छा लगता है और आगे मुझे कौन सा परस्यू करना है। उस केस में हम BSc कर लेते हैं। मान लो आपने फिजिक्स से BSc honours कर लिया और थोड़ा थोड़ा पढ़ने के बाद आपको फर्स्ट ईयर में जाके पता लगा यार कि नहीं फिजिक्स तो मेरे बस का नहीं है, मुझे तो मैथ्स पढ़ना था, ठीक है, मुझे तो मैथ्स पढ़ना चाहिए था। तो अगर आपको लगता है कि आपके साथ ऐसा कोई कंफ्यूजन आ सकता है आगे चल के, क्लियर नहीं हो माइंड में कि मुझे लॉन्ग टर्म में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना है, तो you can go for plain BSc जो है, ठीक है, जनरल BSc जो है नॉर्मल वाली, वहां पर आप जा सकते हो। क्यों मैं बोल रहा हूँ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स तीनों सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हो अपनी BSc के टाइम पे, आप क्लियर नहीं हो कि आगे आपने msc करना है या फिर क्या करना है और हायर स्टडीज में कौन सा सब्जेक्ट तीनों में से पढ़ना है, तो आप तीनों पढ़ते हुए चलोगे तीनों साल, तीन साल की BSc होती है, तीनों साल आप तीनों सब्जेक्ट पढ़ते हुए चलोगे। जब आपकी BSc कंप्लीट हो जाएगी फिर आप सोचोगे कि हाँ तीनों में से मुझे क्या करना है, और तब तक आप थोड़े से मैच्योर भी हो जाते हो। बट यहाँ पर ऑनर्स में अभी से आपने सेलेक्ट कर लिया कि मुझे फिजिक्स ऑनर्स करना है, then you have no choice after completing your BSc honours, आप इसी में फिर आगे फर्दर अपनी हायर स्टडीज कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ और ध्यान देना, अभी बताऊंगा कि ये दोनों क्या बराबर हैं? क्या ये दोनों इक्विवेलेंट हैं? नहीं। मतलब एक बंदा है मेरे सामने जिसने BSc किया, दूसरा है जिसने BSc honours किया है, तो क्या दोनों की degree इक्वल मानी जाएंगी? क्या दोनों की क्वालिफिकेशन इक्वल मानी जाएगी? नहीं। क्यों, वो अभी मैं बताऊंगा, बट उससे पहले ये डिफरेंस समझ लो। और टाइमिंग की बात करूं या ड्यूरेशन की बात करूं, तीन साल का BSc आपका जो जनरल नॉर्मल प्लेन BSc जो है वो तीन साल का रहता है, और जो ऑनर्स होता है वो जनरली चार साल का होता है। कहीं पर तीन साल का हो तो आप देख सकते हो, बट ये जनरली चार साल का होता है, ये तीन साल का रहता है, ठीक है। अब मैंने जैसा कि बोला कि फिजिक्स ऑनर्स आप कर रहे हो, सपोज आप फिजिक्स ऑनर्स कर रहे हो, ठीक है, इसके बाद आप इसको फर्दर स्टडी करना चाह रहे हो आगे, तो क्या डिफरेंस है यहाँ पर फिजिक्स पढ़ने में और यहाँ पर फिजिक्स पढ़ने में? आपने पीसीएम किया, अब आप फिजिक्स पढ़ना चाह रहे हो, तो आप क्या करोगे? अगर आपका प्लेन BSc है, अगर आपका प्लेन BSc है तो आप पीसीएम के बाद अगर फिजिक्स पढ़ना चाहते हो तो आप उसमें msc करोगे, समझ रहे हो, जो कि होती है दो साल, तीन साल की BSc, दो साल की msc। लेकिन अगर आपने ऑनर्स किया हुआ है, फिजिक्स ऑनर्स, ध्यान से सुनना, अगर आपने फिजिक्स ऑनर्स किया तो आपको फिर msc करने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे केसेस में अगर आप फर्दर स्टडीज करते हो, फॉर एग्जांपल पीएचडी या फिर जॉब्स के लिए भी आप अप्लाई करते हो, तो वहां पर ये जो एलिजिबिलिटी है या ये जो क्वालिफिकेशन है BSc प्लस msc, आपने BSc किया प्लस msc किया, ये जो क्वालिफिकेशन है और आपने सिर्फ BSc honours किया, ये दोनों इक्वल मानी जाएंगी। कहीं पर भी आपकी कोई वैकेंसी निकलती है या पीएचडी के लिए आपके एप्लीकेशन फॉर्म निकलते हैं, रिसर्च के लिए एप्लीकेशन फॉर्म निकलता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में जाकर देखना, वहां पर लिखा रहेगा क्वालिफिकेशन में, इसको क्या हो गया, वहां पर लिखा रहेगा क्वालिफिकेशन में थ्री प्लस टू ईयर्स, या तो ये लिखा रहेगा, इसका मतलब क्या है, तीन साल BSc दो साल msc, या लिखा रहेगा फोर ईयर ग्रेजुएशन, और फोर इयर्स ग्रेजुएशन क्या होता है, ऑनर्स ही होता है, ठीक है। तो ये दोनों इक्वल माने जा सकते हैं, लेकिन हर जगह नहीं होता है ऐसा, बहुत जगह आपको देखते हुए चलना पड़ेगा जहां पर आप अप्लाई कर रहे हो, बट इन जनरल ये दोनों इक्वल माने जाते हैं। BSc प्लस msc की मैं बात कर रहा हूँ, प्लेन BSc और BSc honours इक्वल नहीं माने जाएंगे। अब क्या पूरी तरह इक्वल है? नहीं, इक्विवेलेंट सिर्फ है। तीन degree मैंने बता दी अभी तक आपको, एक बताया BSc, देखो कंपैरिजन देखो कितना टाइम, तीन साल का, देखो मैं बहुत डिटेल में समझा रहा हूँ। BSc honours कितने साल का? चार साल का। और BSc प्लस msc ये कितने साल का? पाँच साल का। अब एक में आप तीन साल लगा रहे हो, एक में चार साल लगा रहे हो, एक में पाँच साल लगा रहे हो, तीनों इक्वल तो नहीं हो सकती है, ठीक है। तो BSc ये आपका जनरल BSc है, बहुत ज़्यादा इसकी वैल्यू नहीं होती है। इसके अलावा भी आपको और चीज़ें करनी पड़ती है। प्लेन BSc करोगे तो फिर कुछ नहीं होगा उसके बाद आपका, ठीक है। इसके बाद या तो आप msc करो या फिर आप बीएड करो या फिर जो मर्जी वो करो, लेकिन प्लेन BSc मत करो। प्लेन BSc करोगे खाली बैठे रह जाओगे, उसके बाद आगे और बढ़ना है आपको, या तो फिर msc करो पाँच साल की, ठीक है, मतलब प्लस टू ईयर्स। तो इतना क्लियर है आपको। Bsc honours क्या है? BSc से थोड़ी बड़ी degree है, ठीक है। हैसियत की बात करूं अगर मैं कि कोई बोले मैंने BSc honours किया, कोई बोले BSc किया, तो समझ रहे हो बड़ा माना जाएगा। तो BSc honours will be greater than BSc but little, समझ लो छोटा उससे, BSc प्लस msc से थोड़ा सा इससे छोटा वैल्यू में, उसकी वैल्यू थोड़ी सी कम है। अब एक और काम की बात, जब पढ़ाई करते हो हम, आप मतलब जब पढ़ोगे तो उसमें क्या डिफरेंस आता है, क्या सिलेबस अलग होता है, curriculum अलग होता है, चीज़ें अलग होती है, सेम होती है, वो मैं बता देता हूँ। तो मैंने बोला आपसे कि BSc honours जो है वो इक्वल है आपके BSc प्लस msc के, यस और नो, ठीक है। तो जब आप BSc honours करते हो तो यहाँ पर आपको रिसर्च वर्क पर भी थोड़ा सा ध्यान देना होता है, रिसर्च वर्क और डिजर्टेशन, ठीक है। रिसर्च, रिसर्च वर्क और डिजर्टेशन की तरफ आप ध्यान दोगे तो ये क्या हो जाएगा, एक इन डेप्थ स्टडी होगी आपकी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट की। आप फिजिक्स से कर रहे हो तो फिजिक्स की आप इन डेप्थ स्टडी कर लोगे, इसीलिए इसको msc के इक्वल मानते हैं, क्योंकि डिजर्टेशन रिसर्च वर्क थोड़ा सा आप msc में जाके करते हो, बट यहाँ पर BSc honours में ही कर ले रहे हैं, इसलिए उसको msc के इक्विवेलेंट मानते हैं। अब यहाँ से यहीं से बात निकल के आती है कि आपको आगे क्या परस्यू करना चाहिए या इन दोनों में से क्या चूज करना चाहिए। तो आपने देखा कि ऑनर्स में रिसर्च वर्क और डिजर्टेशन वगैरह का काम हो रहा है, डिटेल में स्टडी हो रही है। तो अगर आपको इस सब्जेक्ट को आगे फर्दर स्टडी करना है तो आप ऑनर्स करो, लेकिन अगर आपको सिर्फ एक जनरल आइडिया लेना है, जनरल आइडिया मतलब आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग तीनों सब्जेक्ट्स की लेनी है, फिर आपके करियर पाथ अगर अलग है, आपको टीचिंग में जाना है बीएड करके, आपको यूजीसी नेट का एग्जाम देना है, आपको msc करना है, नेट वैसे आप यहाँ से भी दे सकते हो, ठीक है, बट एक मैं जनरल वो बता रहा हूँ, या सिर्फ आपको BSc करनी है for sake of the defence exams, for sake of the UPSC वगैरह, जितने भी आपके एग्जाम्स में ग्रेजुएशन की एलिजिबिलिटी माँगता है, सिर्फ उसके लिए ग्रेजुएशन के नाम के लिए खाली ग्रेजुएशन आपको करनी है degree के लिए, तो you can go for BSc। But honours के लिए आप तब जाओगे जब आपको उस सब्जेक्ट में आगे और काम करना है, उसमें आपको हायर स्टडीज करनी है, you have to go for PhD। अब जब आप पीएचडी करोगे तो पीएचडी में BSc honours के बाद msc करने की जरूरत नहीं है, direct you can take admission into PhD जो रिसर्च वर्क है, क्योंकि रिसर्च वर्क आप ऑलरेडी यहाँ पे कर चुके हो BSc honours में।
अब पीएचडी का भी जो एलिजिबिलिटी होगा वो डिपेंडिंग अपॉन द इंस्टीट्यूट अलग अलग हो सकता है। आप जिस इंस्टीट्यूट में एडमिशन का ट्राई कर रहे हो वहां पर पीएचडी के लिए क्या एलिजिबिलिटी मांग रहा है वो जाकर आप चेक कर सकते हो, ठीक है। एडिशनल कुछ हो तो अलग बात है, परसेंटेज की कुछ क्वालिफिकेशंस होंगी, बट इन जनरल बता दूं, आइडिया आप ले सकते हो कि BSc honours के बाद आप डायरेक्टली यहाँ पे जा सकते हो। तो और ऑब्वियसली आप BSc honours के बाद फिर नेट वगैरह भी दे ही सकते हो, ठीक है। तो ये था कुछ बेसिक सा डिफरेंस। इसके अलावा आ, मुझे नहीं लगता कि कोई चीज़ बची हुई है इसमें, ठीक है। तो समझ गए होगे आप कि आप आपके लिए कौन सा परफेक्ट है इन दोनों में से, प्लेन BSc करनी है या फिर ऑनर्स करना है। ऑनर्स तब करना जब उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट, एक ही सब्जेक्ट में हो रहा है, ध्यान दो, BSc honours in physics, BSc honours in maths, BSc honours in chemistry, whatever जो भी सब्जेक्ट है, एक सब्जेक्ट, उसी सब्जेक्ट को डिटेल में पढ़ोगे। BSc पीसीएम तीन सब्जेक्ट पढ़ लो, BSc जेडबीसी तीन सब्जेक्ट पढ़ लो। तो इस तरह से आप जो है क्लासीफाई कर सकते हो कि आपको उसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ना है या फिर आप इन, एक इन जनरल पढ़ रहे हो खाली degree लेने के लिए, तो आप उसके हिसाब से अपना वो कर सकते हो, ठीक है, सिलेक्शन कर सकते हो इन दोनों में से क्या करना है। उसके बाद आप हायर स्टडीज में जाना चाह रहे हो या नहीं जाना चाह रहे हो, वो भी आपका एक क्राइटेरिया रहेगा सेलेक्ट करने का। हायर स्टडीज में आपको वो सब्जेक्ट पढ़ना है, एकदम मन बना हुआ है, तो you can go for the honours, ठीक है। ये बड़ी degree है, इसकी हैसियत ज़्यादा है, ये ज़्यादा प्रेस्टिजियस है, ये जो degree है BSc honours, ठीक है, आपको ज़्यादा सम्मान मिलेगा कह सकते हो। बट BSc प्लेन BSc है, सब कर रहे हैं, आप भी कर सकते हो अगर आपको सिर्फ degree चाहिए फॉर दीज एग्जाम्स। डिफेंस में कई बार मतलब बहुत सारे एग्जाम्स में जहाँ पर भी, या एसएससी के एग्जाम्स, बैंक के एग्जाम्स, जहाँ पर आपको ग्रेजुएशन करना है फॉर सेक ऑफ degree आप इसको कर सकते हो, ठीक है। या मैंने आपको बता दिया बीएड वगैरह बाद में करना है तो, ठीक है। चलिए, सो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा। एक और बात, यहाँ से आप आईआईटी जैम का एग्जाम देके ये कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आईआईटी जैम का एग्जाम देके, एक और चीज़, आईआईटी जैम का एग्जाम अगर आप देते हो दोनों केस में तो क्या डिफरेंस आ जाता है। BSc के बाद आईआईटी जैम वाला बंदा क्या कर सकता है, msc कर सकता है प्लस इंटीग्रेटेड पीएचडी, और यहाँ के बाद you will go directly for PhD, ठीक है। अब ये भी मैंने बोला कि अलग अलग इंस्टीट्यूट का क्राइटेरिया अलग अलग हो सकता है। अब जैसे आईआईटी कानपुर तो है नहीं, आपको बिना ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट के ह्यूमैनिटीज में पीएचडी करा देता है, तो ऐसे बहुत सारे एक्सेप्शन भी मिल जाएंगे, बट आपके इंस्टीट्यूट्स में वेबसाइट पर पर्टिकुलर जाकर आपको चेक करना पड़ेगा कि क्या डिफरेंस आता है, ठीक है। और इसके बाद obviously you can also go for GATE exam, जितने भी चीज़ें msc के बाद हो सकती है वो सब BSc honours के बाद हो सकती है, तो ये आपको क्लियर हो जाना चाहिए। चलिए, सो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा दोनों के बीच में। क्वेश्चन हो कोई, आ, मेरे ख्याल से डाउट्स क्लियर होंगे, बट कोई डाउट हो इन दोनों के बीच में अभी भी, या आपको हायर स्टडीज से रिलेटेड कोई डाउट हो, आपको BSc msc फर्दर स्टडीज उसके बारे में कोई भी डाउट हो, क्या करना है करियर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो, क्वेश्चन हो, आप comment बॉक्स में पूछ सकते हो। आ, किसी भी करियर में आपके सामने कोई प्रॉब्लम आ रही है आप comment बॉक्स में पूछ सकते हो, या आप आ, मुझे डायरेक्टली मैसेज करके भी पूछ सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई। चैनल को subscribe कर लीजिए अगर आपको ऐसी और वीडियो चाहिए। Thank you so much for watching. Like कर दीजिए वीडियो को और शेयर कर दीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ जिनको भी कंफ्यूजन है, क्लियर कर दीजिए। Okay, thank you so much for watching. Subscribe कर देना, बेल आइकन दबा देना, सारे नोटिफिकेशन आपको वीडियोस के आ जाएंगे। Thank you so much for watching.